नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे। आप सभी की दीपावली बहुत बढ़िया बीती होगी। अब आने वाला जो महीना है इसके बारे में भी जानना बहुत आवश्यक है। तो जानते हैं नवंबर का पहला सप्ताह आपके लिए कैसा बीतेगा। नवंबर की पहले सप्ताह की यानी पहले सात दिन की संपूर्ण जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। ये जानकारी एक तारीख से लेकर सात तारीख के मध्य की होगी। और ग्रह सितारों की चाल क्या होगी, ग्रह सितारे कैसे आपको परिणाम देने वाले हैं, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा और आप आने वाले अपने सात दिनों को बेहतर तरीके से समझ जाएंगे। तो आइए शुरू शुभारंभ करते हैं राशिफल का, साप्ताहिक राशिफल का। और आप लोगों के लिए जो उपाय वगैरह होंगे वो वीडियो के अंत में होंगे, तो पहले अपना राशिफल सुन लीजिएगा, फिर उपाय वगैरह भी जान लीजिएगा। और आप लोग का जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिए और जीवन में आप लोग सुखी रहें, ऐसा हमारी शुभकामनाएं हैं। आइए शुरुआत करते हैं आपकी राशि से। वृषभ राशि, सप्ताह के शुरुआत का समय आपके भाग्य के सहयोग और धन आगमन की वजह से बेहद फायदेमंद रहेगा। बड़े बुजुर्गों का अनुभव और आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। समाज के सम्मानित व्यक्तियों का सहयोग मिलेगा। धार्मिक विषयों पर आपकी आस्था आपके भाग्य को और मजबूत कर देगी। पिता, गुरुजन, सीनियर का आशीर्वाद आपके लिए सही समय को लेकर आएगा। गलत चीजें आपके सामने से हट जाएंगी, सही चीजें आ जाएंगी। धार्मिक यात्राओं पर खर्च होगा। कुछ चिंताएं जो थी वो समाप्त होंगी। पिता का व्यापार या व्यवसाय या नौकरी अच्छी चलेगी। पारिवारिक व्यापार अच्छा चलेगा। घर में अन्य लोग भी पैसा कमाने के लिए तैयार होंगे। आमदनी बढ़ेगी। घर में विभिन्न रास्तों से धन आगमन होगा, यानी कि पारिवारिक लाभ आपको मिल रहा है। आपके पिता की कुछ यात्राएं होंगी जिसमें सफलता मिलेगी। सप्ताह का मध्य भाग वरिष्ठ अधिकारियों और उच्च अधिकारियों के लिए के साथ बहुत ही अच्छा बीतेगा। आपके कार्यों में सुधार होगा, शीघ्र प्रगति होगी। वरिष्ठ अधिकारी के साथ आपके संबंध अच्छे रहेंगे। करियर आपका फायदेमंद रहेगा। सप्ताह के बचे हुए दिनों में बड़े भाई बहनों से संबंध अच्छा रहेगा। व्यापार बढ़ेगा, आमदनी बढ़ेगी, इच्छाओं की पूर्ति होगी, अत्यधिक धन लाभ होगा, सेहत का लाभ होगा, फायदेमंद रहेगा। सप्ताह भर आप स्वस्थ और सही और तरोताजा नजर आएंगे। आप दिल खुश इंसान होंगे। उत्साह आप में उच्च स्तर का होगा। आपकी कार्यकुशलता बढ़ती चली जाएगी। तो आपके लिए सब कुछ बेहतर बेहतर ही दिखाई पड़ रहा है। एक नवंबर 2022 की बात करें तो आपके लिए सब कुछ शुभ रहेगा। उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, परिवार वालों का साथ मिलेगा, भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा। आप जीवन साथी से संबंध ना बिगाड़िएगा, सावधान रहिएगा, अन्यथा भविष्य को लेकर चिंताएं भी हो सकती हैं। अपनी संतान की ओर से आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। आपकी संतान को पुरस्कार मिल सकता है, समाज में मान सम्मान मिल सकता है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, कुछ मानसिक परेशानियां बनी रहेंगी।
दो नवंबर की बात करें तो आप किसी धार्मिक गतिविधि में भाग लेंगे, बच्चों का सहयोग मिलेगा, आपके हृदय में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा, आपकी और आपके बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी रहेगी, दिन भर प्रेम संबंध आपके फलते फूलते रहेंगे, प्रेम संबंध के लिए सौभाग्य का दिन रहेगा, आप अपने जीवन साथी के प्रति खुद लगाव देखेंगे, कमियों को सुधारते हुए प्यार को बढ़ाएँगे, स्वास्थ्य ठीक रहेगा, व्यापारियों को नया व्यवसाय शुरू करने के लिए दिन अच्छा है, नौकरी के लिए इंटरव्यू भी दे सकते हैं। तीन नवंबर की बात करें तो आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, आपकी चिंताओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी, आपके पिता की सेहत में सुधार होगा, पिता की तरक्की होगी, पिता का व्यवसाय पनपेगा, पिता का व्यापार भी चलेगा, पिता की तरक्की, पिता को धन लाभ और घर के अन्य सदस्य भी जो कमाने योग्य हैं वो किसी ना किसी माध्यम से धन अर्जित करके परिवार की खुशियों को और बढ़ाएँगे। आपकी कार्य स्थिति सुधरेगी, आपके घर में प्रगति होगी, आप अपनी सेहत का समुचित ध्यान रखिएगा, अध्ययन कार्य में आप एकाग्रचित होंगे, बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी रहेगी, बच्चे पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं, इंटरनेट के माध्यम से कोई धनराशि कमा सकते हैं, जीवन साथी के नाम पर संपत्ति या जीवन साथी की तरक्की से आपके घर में खुशहाली आ जाएगी, आप रोमांटिक मूड में भी होंगे, जीवन साथी का साथ भी प्राप्त होगा, कुंवारों के लिए भी कहीं से कोई खुशखबरी जरूर आएगी। चार नवंबर की बात करें तो सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है, निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान मिलेगा, आप व्यापारियों के लिए अच्छा समय आने वाला है, व्यापार बढ़ने वाला है, लाभ होने वाला है, सट्टे में शेयर मार्केट में निवेश करके मोटा पैसा कमाने वाले हैं, आत्मनिर्भर बनने वाले हैं। कुल मिलाकर आपके लिए दिन खुशियों भरा रहेगा। सभी प्रकार के निर्णय सोच समझ कर लीजिएगा तो और भी बेहतर दिन हो जाएगा। आप बात करते हैं पाँच नवंबर 2022 की, तो आपका थोड़ा सा खर्चा बढ़ेगा, तो आज के दिन थोड़ा सा खर्चा संभल के करिएगा। आपकी आमदनी और व्यापार दोनों बढ़िया चलेगा। प्रेम संबंध में निश्चित रूप से सुधार होगा, लंबी यात्राएँ रद्द होंगी। आप विद्यार्थी हैं तो आपके दोस्त यार आपकी पढ़ाई लिखाई में मदद करेंगे और आप आगे बढ़े जाएँगे। ग्रुप स्टडी वगैरह भी कर सकते हैं। यदि आप कुछ खरीदने की योजना बना रहे हैं तो उसको खरीदिए और अपने दिल के शौक पूरे करिए। ईश्वर आप पर कृपा बना के रखा हुआ है। अब बात करते हैं 6 नवंबर 2022 की, तो आज का दिन निवेश करने के लिए विशेष शुभ है। मुश्किल घड़ी में किया हुआ निवेश आपको बहुत फायदा देगा। आपकी वाणी मधुर बनी रहेगी, लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। कुछ लोग आपके घर मेहमान बनकर भी आ सकते हैं, उनका स्वागत करिएगा और मेहमानों का दिल खोल कर स्वागत करिएगा। आपके घर में लक्ष्मी की कमी नहीं रहेगी। आप दिमागी तौर पर थोड़े से टेंशन भरे हो सकते हैं, शारीरिक तौर पर चुस्ती फुर्ती भरी रहेगी, तो थोड़ा सा ध्यान भी रखिएगा अपनी सेहत का। सात नवंबर की बात करें तो आप आपको का जो उत्साह है वो देखने वाला होगा। कुछ लोग आपके उत्साह को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, कुछ लोग आपके सही काम को भी गलत कहने की कोशिश करेंगे। ऐसे लोगों से मतलब मत रखिएगा, ये आपके शत्रु होंगे। आप विश्वास में कुछ कमी रह सकती है, आपका खर्चा थोड़ा सा अधिक हो सकता है। खाने पीने के मामले में सावधान रहें, आर्थिक नुकसान पर थोड़ा सा ध्यान आपको देना होगा कि ना हो।
और जीवन साथी से बहसबाजी नहीं करनी है, जीवन साथी जिस चीज़ के लिए मना करे उस चीज़ को मान लेना चाहिए। विद्यार्थी पढ़ाई लिखाई से थोड़ा भटके रहेंगे और लंबी यात्रा पर जाएंगे तो उसका परिणाम अच्छा नहीं होगा या जो सोचा होगा वैसे नहीं होगा, तो इस बात का भी ध्यान रख लें अगर सात तारीख को तो बेहतर रहेगा। वैसे आपके लिए ये जो सप्ताह है खूबसूरत है, इसमें करीब करीब एटी परसेंट शुभ परिणाम मिलते हुए दिखाई पड़ रहे हैं और छः नंबर आपके लिए लकी रहेगा। तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहो, ये सप्ताह आपका बेहतर बीतेगा। आइए अब जानते हैं उपाय। आप लोगों ने जान लिया अपना राशिफल, समझ लिया राशिफल एक तारीख से सात तारीख के मध्य क्या कैसे बीतेगा, ये सब कुछ आपको जानकारी मिल गई। अब उपाय की बात करते हैं। देखिए साधारण और सिंपल उपाय पर चलते हैं जो हर व्यक्ति कर सके। तो हनुमान चालीसा पढ़िए और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करिए, दो मंत्रों का जाप करिए, आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। और हनुमान चालीसा सुबह शाम पढ़ लीजिए। इसके अलावा अगर आप कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हैं तो हर शुक्रवार को आप क्या करिए, माँ लक्ष्मी जी को मखानों का या खीर का भोग लगाइए या मखाने वाली खीर बनाइए और उसमें थोड़ा सा केसर डाल दीजिए। ऐसा करने से भी आपको धन की प्राप्ति होती रहेगी। और माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप या कोई आरती और साथ में भगवान विष्णु को भी प्रसन्न कर लीजिए, आरती कर लीजिए या फिर उनके मंत्रों का जाप कर लीजिए। आपका समा बिल्कुल एकदम ऐसे हो जाएगा जैसे जैसा आप चाहते हैं, बढ़िया। इतना काम करना है। इसके अलावा आप अपने काम ईमानदारी से करिए, जो भी आप नौकरी व्यापार करते हैं, पढ़ाई करते हैं। और इसके अलावा बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करने की आवश्यकता नहीं है। जब भी घर से बाहर निकलें, घर के आसपास जो कोई धर्म स्थान हो, मंदिर हो, गुरुद्वारा हो, चर्च हो, वहाँ पर नमस्कार करते हुए जाइएगा। अपने धर्म के पक्के रहिए, धर्म विरोधी मत बनिए और ईश्वर में सच्ची आस्था रखिए। यही आपकी सबसे बड़ी पूजा है। और अपने घर में बड़े छोटों का मान सम्मान करिए, ये आपको करना है। बाकी अगर आप चाहते हैं कि साल 2023 आपका आ, कैसा बीतने वाला है, क्या उसमें शुभ अशुभ होने वाला है, उसकी आप जन्म कुंडली बनवा सकते हैं। आप आप मुझसे बात कर सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा कि आपका आने वाला साल कैसा होगा और आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसकी संपूर्ण जानकारी मैं दूंगा अगर आप अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराते हैं दिए गए नंबरों पर बात करके। तो आप लोगों के लिए ये वक्त भी खूबसूरत रहे और आने वाला वक्त भी खूबसूरत रहे, इसी मंगल कामना के साथ नमस्कार।